क्या आप कभी clash of clients यहाँ पर open नहीं हो रहा तो guys मैं आज सभी लोग को आज की वीडियो में बताने वालाओं कि clash of clients के जो यह glitch है इसको कैसे fix करना है कि crash problem और जो भी not opening जो भी problem से आज इसको fix करने वाले हैं जो की summer upgrade के बाद हो रही है तो आप सभी लोग यहाँ पर अपनी वी आप सभी लोग को बता है यहाँ आपको पहले अपने home screen पर जाना है तो आप सभी लोग ङहाँ पर देखो settings में आप सभी लोग की होगा कुछ लोग के पास अलग setting होती है और कुछ garlic के पास ब्ल capacit आप सभी tripि में इसा ऑप्जलात को इसे आप देख करना है श्पमें Jah banking स्पर हैं और आप से मगों पयापर पर जैसे storage usage and data usage details manage notification permissions and open by difficult तो आप सभी लोग के सामने इतने सारे options तो यहाँ पर storage usage पर क्लिक करना है तो आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पर total app data change यहाँ पर सभी लिखा हुआ है तो आप यहाँ पर total देख सकते 888 MB तो app फिर यहाँ पर उसका size सब कुछ यहाँ पर आपको बताएगा लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है कि नीचे जो change का option आपको नजर आ रहा है यह वाला और यहाँ पर clear change तो आप सभी लोग को यह यहाँ पर क्लिक करना है और जितने भी आपने यह सब बैग्रॉंड में एपस रखे सब को clear कर देना है फिर इसके बाद आपको कुछ देर ऐसे ही दो सेकंड्स ऐसे रुख जाना है उसके बाद आपने clash of plans को open करना है और clash of plans को open करने यह बात अगर आपका open नहीं हो रहा तो ऐसी helpful and informative content के लिए मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए तो गाइस मैं आप सभी लोगो बहुत ही जल्ग गोल्ड पास giveaway की वीडियो लेके आने वाला हूं तो आप सभी लोग को मैं बता दूंगा इस वीडियो बहुत ही जल्द आने वाली है तो उसके लिए बस आपको नीचे comment करना र क्याइएंग nào